नमस्ते दोस्तों, आज का टॉपिक है बल्ब। ये जो बल्ब है, इस बल्ब को सी एल टी टीवी में कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं, इसके बारे में बताऊंगा। जो कोई भी सी एल टी टीवी में जब भी पावर supply का इशू होता है, तब ये बल्ब बहुत काम में आता है। इस बल्ब को प्रोटेक्शन के तौर पे आप पावर supply पे लगा सकते हैं, ताकि पावर supply रिपेयरिंग करने के वक्त कोई भी पार्ट्स डैमेज ना हो। आपने देखा होगा पावर supply शॉर्ट हो जाने से फ्यूज़ बार-बार कट जाता है। ऐसा सिचुएशन में ये बल्ब बहुत काम में आता है। इस बल्ब को फ्यूज़ के जगह लगा देने से पावर supply का सारा लोड खुद पे ले लेता है और पावर supply को ज़्यादा ख़राब होने से बचा देता है। तो चलिए दोस्तों, आज हम इस बल्ब को लेके पावर supply को जानने की कोशिश करें। पावर supply का मेन मेन पॉइंट शॉर्ट हो जाने से ये बल्ब कैसा रिएक्ट करता है और इस बल्ब को टीवी किट पे कहाँ-कहाँ लगाया जा सकता है, इसको आज हम जानेंगे। ये बल्ब 60 वाट या 40 वाट का होना चाहिए। ये जो देख रहे हैं ये डबल टेप है। डबल टेप से हम इस बल्ब को टेबल से अच्छी तरह चिपका देंगे ताकि ये बल्ब हिले नहीं। ये वायर बल्ब से जुड़ा हुआ है। इस वायर को फ्यूज़ के जगह सोल्डरिंग कर देंगे। ये जो देख रहे हैं यहाँ पे फ्यूज़ होता है। इस फ्यूज़ को निकालने के बाद हम यहाँ पे सोल्डरिंग कर देंगे। तो चलिए फ्यूज़ को निकालें। ये जो देख रहे हैं ये फ्यूज़ है। ये फ्यूज़ एक बॉक्स के अंदर छिपा हुआ है। तो इस बॉक्स को पहले खोलें। खोलने के बाद इस फ्यूज़ को निकाल के हम एक साइड में रख देंगे। ये देखिए दोस्तों, ये फ्यूज़ निकल गया। कोई भी पावर supply में 2 एम्पेयर से लेकर 5 एम्पेयर का फ्यूज़ लगा सकते हैं। अगर आपको कभी फ्यूज़ जला हुआ दिखे तो नया फ्यूज़ लगाने से पहले बल्ब को लगा के एक बार चेक कर लेना चाहिए। अगर पावर supply शॉर्ट हो तो फ्यूज़ खराब हो जाने से बच जाता है और पावर supply को भी ज़्यादा नुकसान नहीं होता है। ये जो दो पॉइंट दिख रहे हैं, ये और ये, इन दोनों पॉइंट में बल्ब को कनेक्शन करना होगा। तो चलिए इस बल्ब को कनेक्शन करते हैं।
जैसा कि आप देख रहे हैं, ये बल्ब का कनेक्शन फ्यूज पॉइंट पे अच्छी तरह से जुड़ गया है। तो चलिए इस टीवी को एसी सप्लाई दे देते हैं और देखते हैं ये बल्ब कैसा रिएक्ट करता है। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये बल्ब ब्लिंक कर रहा है। ये बल्ब इसलिए ब्लिंक कर रहा है क्योंकि ये सर्किट बिल्कुल ओके है। पावर सप्लाई ओके होने से बल्ब ब्लिंक करता है और कभी-कभी बल्ब धीमा जलता है। पावर सप्लाई शॉर्ट होने से बल्ब पूरा जल उठेगा, जैसा कि मैं आगे दिखाने जा रहा हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये एक छोटा सा वायर है। इस वायर के थ्रू पावर सप्लाई को शॉर्ट करने जा रहा हूँ ताकि आप जान सके पावर सप्लाई शॉर्ट होने से ये बल्ब कैसा रिएक्ट करता है। इस जगह पे है मेन फिल्टर कैपेसिटर। मैं इस कैपेसिटर को शॉर्ट करके दिखाऊंगा क्योंकि मेन कैपेसिटर में डीसी 300 वोल्ट जुड़ा हुआ होता है, इसीलिए इस कैपेसिटर को शॉर्ट करके दिखाऊंगा। शॉर्ट करने से पहले चलिए एक बार कैपेसिटर को देख लेते हैं। ये है मेन फिल्टर कैपेसिटर। ये कैपेसिटर कभी-कभी शॉर्ट हो जाने से पावर सप्लाई शॉर्ट दिखाता है और फ्यूज बार-बार कट जाता है। तो चलिए इस कैपेसिटर को शॉर्ट करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने इस कैपेसिटर को शॉर्ट कर दिया है ताकि आप समझ सके मेन सप्लाई शॉर्ट होने से बल्ब कैसा रिएक्ट करता है। तो चलिए इस टीवी को सप्लाई देके देखते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये बल्ब ग्लो कर रहा है। पावर सप्लाई शॉर्ट होने से बल्ब में कोई फ्लक्चुएशन नहीं होता, ये बल्ब ग्लो करने लगता है। बल्ब ग्लो होने का मुख्य तीन कारण होता है। नंबर एक, ब्रिज रेक्टिफायर डायोड शॉर्ट होने से। नंबर दो, मेन फिल्टर कैपेसिटर शॉर्ट होने से। और नंबर तीन, एसटीआर शॉर्ट हो जाने से बल्ब ग्लो करने लगता है, जैसा कि मैं आगे दिखाने जा रहा हूँ।
जैसा कि आप देख रहे हैं, ये STR है, स्विचिंग पार्ट। इस पावर सप्लाई में STR लगाया हुआ है। किसी किसी पावर सप्लाई में मॉसफेट या ट्रांजिस्टर लगाया हुआ होता है। सभी का काम एक ही होता है, स्विचिंग करना। पावर सप्लाई में कोई कंपोनेंट्स खराब हो जाने से स्विचिंग पार्ट शॉर्ट हो जाता है। स्विचिंग पार्ट शॉर्ट होने की अवस्था में ये बल्ब कैसा रिएक्ट करता है, चलिए इसको देखें। इस वायर को STR का एक नंबर पिन में और नेगेटिव में लगाने जा रहा हूँ। STR का एक नंबर पिन में SMPS transformer के थ्रू 300 वोल्ट इनपुट होता है। जैसा कि आप देख रहे हैं, इस वायर को मैंने मेन कैपेसिटर का नेगेटिव पॉइंट पे कनेक्शन कर दिया है और STR का एक नंबर पिन में भी कनेक्शन कर दिया है। इसका मतलब है STR को मैंने शॉर्ट कर दिया है। मैं आपको ये समझाने जा रहा हूँ STR short हो जाने से बल्ब कैसे रिएक्ट करता है। चलिए इस टीवी को पावर देते हैं और देखते हैं ये बल्ब कैसा रिएक्ट करता है। जैसा कि आपने देखा, ये बल्ब पूरी तरह से ग्लो हो गया है। ऐसे ही कोई भी स्विचिंग पार्ट शॉर्ट हो जाने से बल्ब पूरी तरह से ग्लो हो जाता है। तो दोस्तों, पावर सप्लाई का प्राइमरी साइड शॉर्ट हो जाने से बल्ब कैसा रिएक्ट करता है, इसके बारे में मैंने आज आपको दिखाया। इस बल्ब को और कहां-कहां यूज़ किया जा सकता है, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। आप मेरे साथ बने रहिए। दोस्तों, ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, हो सके तो शेयर भी कीजिए। जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो भी जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाला मेरा और भी अच्छा अच्छा वीडियो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।